दोस्तों, अगर आप भी rohit sharma और hardikpandya को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी और कप्तान मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, बांग्लादेश के खिलाफ वार्म अप मुकाबले में टीम इंडिया ने दर्ज की कभी ना भूलने वाली जीत। पहले बल्लेबाजों ने मचाया तांडव तो फिर अर्शदीप सिराज के साथ साथ अक्षर पटेल ने अपनी फिरकी से घुटने टेकने पर बांग्लादेशियों को किया मजबूर। तो आखिर कैसे टीम इंडिया ने बांग्लादेश को करारी धूल चटाकर दर्ज की पहली जीत? किस गेंदबाज ने लिए सबसे अधिक विकेट? कैसे बांग्लादेश की टीम भारत के गेंदबाजों के सामने हुई धाराशायी? इन दोनों टीमों के बीच खेले गए रोंगटे खड़े कर देने वाले मुकाबले की पूरी हाईलाइट तो हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, भारतीय टीम को rohit sharma इस बार वर्ल्ड कप की ट्रॉफी दिला पाएंगे या नहीं? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, टी ट्वेंटी विश्व कप शुरू होने से पहले भारत और बांग्लादेश के बीच वार्म अप मुकाबला न्यूयॉर्क के Nassau County International Cricket Stadium में खेला गया। इस मुकाबले में कप्तान rohit sharma ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और बांग्लादेश को गेंदबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। भारतीय टीम की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर rohit sharma के साथ संजू सैमसन आए। वहीं बांग्लादेश की तरफ से पहला ओवर लेकर आए मेहंदी हसन। भारतीय टीम को बेहतरीन शुरुआत इन दोनों बल्लेबाजों ने दिलाई और पहले ही ओवर से पांच रन बटोर लिए। वहीं बांग्लादेश की तरफ से दूसरा ओवर लेकर आए शरीफुल इस्लाम खतरनाक गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन तभी अपने ओवर की तीसरी गेंद पर उन्होंने वाइड और चौका दे दिया, जिसके कारण भारत का स्कोर तेजी से आगे बढ़ गया। लेकिन शरीफुल ने वापसी करते हुए अपने ओवर की पांचवी गेंद पर संजू सैमसन को एलबीडब्ल्यू कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और भारतीय टीम को ग्यारह रनों के स्कोर पर पहला झटका लग गया। संजू सैमसन टीम के लिए केवल एक रन बनाकर पवेलियन लौट गए। अब rohit sharma का साथ देने के लिए मैदान पर RishabhPant आ चुके थे। इन दोनों बल्लेबाजों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी थी। भारत का स्कोर दो ओवर में केवल ग्यारह रन बन पाया। बांग्लादेश की तरफ से तीसरा ओवर लेकर आए shakib al hasan. इनका स्वागत rohit sharma ने दूसरी गेंद पर शानदार चौका लगाकर किया। इसके बाद भी rohit sharma रुके नहीं, तीसरी गेंद को भी उन्होंने चौके में तब्दील कर दिया और टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया। भारतीय टीम का स्कोर तीन ओवर में उन्नीस रन तक पहुंच गया। बांग्लादेश की तरफ से चौथा ओवर लेकर आए एक बार फिर शरीफुल इस्लाम। खतरनाक गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन तभी अंतिम गेंद पर rohit sharma ने शानदार छक्का जड़कर टीम इंडिया के स्कोर को चार ओवर में छब्बीस रनों तक पहुंचा दिया। बांग्लादेश की तरफ से पांचवां ओवर लेकर आए एक बार फिर खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। बल्लेबाजों को रन बनाना काफी मुश्किल हो रहा था। एक एक रन के लिए भारत के बल्लेबाज तरसते हुए इस ओवर में नजर आ रहे थे, लेकिन तभी RishabhPant ने तीसरी गेंद पर बाउंड्री लगाने का पूरा मन बना लिया और गेंद को चौके में तब्दील कर दिया और shakib al hasan का स्वागत अगली अलग अंदाज में किया। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर टीम इंडिया के स्कोर को पांच ओवर में तैंतीस रनों तक पहुंचा दिया। बांग्लादेश की तरफ से पावर प्ले का अंतिम ओवर लेकर आए shakib al hasan, लेकिन इस बार ऋषभ पंत के इरादे कुछ और ही थे। ओवर की पहली गेंद पर शाकिब का स्वागत ऋषभ पंत ने छक्के के साथ किया। इसके बाद भी ऋषभ पंत रुके नहीं, दूसरी गेंद पर भी उन्होंने रिवर्स स्वीप शॉट खेलते हुए छक्का जड़ दिया और टीम के स्कोर को रॉकेट की रफ्तार की तरह आगे बढ़ाया। वहीं तीसरी गेंद पर ऋषभ पंत ने दो और रन बटोर लिए। shakib al hasan के ओवर की अंतिम गेंद पर भी ऋषभ पंत ने अपना प्रचंड रूप दिखाते हुए शानदार छक्का जड़ दिया और टीम इंडिया के स्कोर को पावर प्ले के छह ओवर में ही पचपन रनों तक पहुंचा दिया। बांग्लादेश की तरफ से सातवां ओवर लेकर आए महमदुल्लाह और आते ही इन्होंने अपने ओवर की चौथी गेंद पर rohit sharma को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और भारतीय टीम को दूसरा झटका उनसठ रनों के स्कोर पर लग गया। रोहित टीम के लिए तेईस रन बनाकर पवेलियन लौट गए, लेकिन उसके बाद मैदान पर ऋषभ पंत का साथ देने के लिए सूर्यकुमार यादव आए। वहीं इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर टीम को संभाला, एक के बाद एक कई चौके छक्के लगाए। भारत का स्कोर रफ्तार के तरह आगे बढ़ रहा था। देखते ही देखते टीम इंडिया का स्कोर दस ओवर में दो विकेट पर बानवे रनों तक पहुंच गया। वहीं ऋषभ पंत अर्धशतक के करीब खेल रहे थे। वहीं सूर्यकुमार यादव का बल्ला तो रुकने का नाम नहीं ले रहा था, बांग्लादेश के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा रहे थे। वहीं ऋषभ पंत ने shakib al hasan की पहली गेंद पर शानदार चौका लगाकर अपना अर्धशतक ठोका और भारत के स्कोर को सौ रनों के पार पहुंचा दिया और रिटायर हो गए। अब मैदान पर सूर्य कुमार यादव का साथ देने शिवम दुबे आ चुके थे और आते शिवम दुबे ने भी चौके छक्के की बरसात कर दी। भारत का स्कोर रॉकेट की रफ्तार की तरह आगे बढ़ रहा था। ये दोनों बल्लेबाज रुकने का बिल्कुल भी नाम नहीं ले रहे थे, लेकिन शिवम दुबे चौदहवें ओवर की तीसरी गेंद पर अपना विकेट मेहंदी हसन को दे बैठे और केवल चौदह रन बनाकर पवेलियन लौट गए। भारतीय टीम को 130 रनों के स्कोर पर चौथा झटका लग गया। अब सूर्यकुमार यादव का साथ देने के लिए हार्दिक पांड्या आ चुके थे। भारत का स्कोर 15 ओवर में 130 रनों तक पहुंच चुका था। हार्दिक पांड्या ने शानदार चौका लगाकर अपना खाता खोला और टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया। इसके बाद भी हार्दिक रुके नहीं। बांग्लादेश की तरफ से सत्रहवां ओवर लेकर आए तनवीर इस्लाम के ओवर में हार्दिक पांड्या ने लगातार तीन गेंद पर तीन छक्के जड़कर भारत के स्कोर को डेढ़ सौ रनों के पार पहुंचा दिया। लेकिन इसी ओवर में सूर्यकुमार यादव ने अपना विकेट खो दिया। भारतीय टीम को एक सौ उनसठ रनों के स्कोर पर पांचवां झटका लग गया। अब मैदान पर हार्दिक का साथ देने रविंद्र जडेजा आए। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर टीम के स्कोर को संभाला। एक के बाद एक कई चौके छक्के लगाए। टीम के स्कोर को 19 ओवर में एक सौ पचहत्तर रनों तक पहुंचाया। वहीं अंतिम ओवर में सात रन बटोरकर बांग्लादेश के सामने 20 ओवर में भारतीय टीम ने एक सौ बयासी रनों का लक्ष्य पांच विकेट खोकर खड़ा कर दिया। इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी बांग्लादेश की टीम ओपनिंग करने मैदान पर आए तंजीद हसन और सौम्य सरकार। वहीं भारत की तरफ से गेंदबाजी करने पहला ओवर लेकर आए अर्शदीप सिंह खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। बांग्लादेश के बल्लेबाजों को कुछ समझ नहीं आ रहा था और अर्शदीप ने अपने ओवर की चौथी गेंद पर सौम्य सरकार को बिना खाता खोले पवेलियन भेज दिया और भारतीय टीम को पहला विकेट दिला दिया। बांग्लादेश को केवल एक रन के स्कोर पर पहला झटका लग गया। मैदान पर नहीं बल्लेबाज लिटन दास आ चुके थे। इन दोनों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी थी। पहले ओवर में बांग्लादेश की टीम ने केवल दो रन बनाए। भारत की तरफ से दूसरा ओवर लेकर आए जसप्रीत बुमराह। बांग्लादेश के बल्लेबाजों को रन बनाना काफी मुश्किल हो रहा था।
एक एक रन के लिए तरस रहे थे, लेकिन बुमराह की तीसरी गेंद पर लिटन दास ने चौका लगाकर टीम के स्कोर को आगे बढ़ाया। दो ओवर में बांग्लादेश का स्कोर केवल सात रनों तक बन पाया। भारत की तरफ से तीसरा ओवर लेकर आए एक बार फिर अर्शदीप सिंह और आते ही इन्होंने अपने ओवर की पहली गेंद पर अपना शिकार लिटन दास को बना लिया। भारतीय टीम को दूसरा विकेट दिला दिया। बांग्लादेश का दूसरा झटका केवल सात रनों के स्कोर पर लग गया। अब मैदान पर बल्लेबाजी करने आए नजमुल हुसैन संतो, लेकिन मैच में भारतीय टीम पूरी तरह से हावी हो चुकी थी। बांग्लादेश का स्कोर कछुए की रफ्तार की तरह आगे बढ़ रहा था। तीन ओवर में बांग्लादेश का स्कोर केवल नौ रन बन पाया। भारत की तरफ से चौथा ओवर लेकर आए मोहम्मद सिराज, ये भी खतरनाक गेंदबाजी पेश कर रहे थे। बांग्लादेश के बल्लेबाज रन बनाने में पूरी तरह से असफल थे और सिराज ने अपने ओवर की पांचवी गेंद पर अपना शिकार नजमुल्ला हुसैन को बनाकर बांग्लादेश की कमर तोड़ दी। दस रनों के स्कोर पर टीम के बल्लेबाज पवेलियन लौट गए। चार ओवर में बांग्लादेश का स्कोर केवल ग्यारह रन बन पाया। मैदान पर तंजीद हसन का साथ देने अब तौहीद हरदोई आ चुके थे। इन दोनों बल्लेबाजों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी थी। अपनी टीम के स्कोर को संभालने की पूरी कोशिश कर रहे थे। देखते ही देखते अपनी टीम के स्कोर को पावर प्ले के छह ओवर में सत्ताईस रनों तक पहुंचा दिया। भारत की तरफ से सातवां ओवर लेकर आए सिराज, इनका स्वागत तंजीद हसन ने पहले गेंद पर शानदार चौका लगाकर किया। इसके बाद भी वो नहीं रुके, दूसरी तीसरी गेंद पर भी चौका जड़ दिया और टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया और अपनी टीम के स्कोर को सात ओवर में अड़तीस रनों तक पहुंचा दिया। लेकिन उसके बाद भारतीय गेंदबाजों ने खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखाया। एक के बाद एक बांग्लादेश के और भी बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखाकर टीम इंडिया ने बड़ी आसानी से पहले अभ्यास मैच को अपने नाम कर लिया और बांग्लादेश को करारी हार का स्वाद चखाया। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है, rohit sharma इस बार अपनी टीम को वर्ल्ड कप की ट्रॉफी दिला पाएंगे या नहीं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और बांग्लादेश के बीच आज एक अमेरिका के क्रिकेट स्टेडियम पर रोमांचक अभ्यास मैच खेला गया, जहां पर इस मैच में भारतीय टीम के कप्तान rohit sharma ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। इस बीच भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर के अंदर एक सौ बयासी रन पांच विकेट के नुकसान पर बना दिए, जहां पर आज इस मैच के अंदर ऋषभ पंत ने बत्तीस गेंद पर तिरपन रन की नाबाद पारी खेली, तो वहीं हार्दिक पांड्या ने भी तेईस गेंद पर चालीस रन की नाबाद पारी खेली। ऐसे में ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या की तूफानी पारी को देखकर दुनिया भर के दिग्गजों का बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें ब्रैंडन मैकुलम ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के लिए आज के दिन ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या दोनों की बेहतरीन बल्लेबाजी देखने को मिली है। दोनों ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए अब सभी को प्रभावित किया है। आज के दिन एक बार फिर से ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या ने बेहतर प्रदर्शन करते हुए बता दिया है कि टीम के अंदर से rohit sharma और विराट कोहली बेहतरीन खिलाड़ी नहीं है, बल्कि पूरी टीम के बाकी खिलाड़ी भी बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या के बेहतर प्रदर्शन करने के चलते अब भारतीय टीम का मध्यक्रम काफी ज्यादा मजबूत हो गया है, जिसके चलते अब बाकी की टीमों को हार्दिक पांड्या और ऋषभ पंत के साथ टीम से बचकर रहने की जरूरत है। तो वहीं गौतम गंभीर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के लिए ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या की बेहतरीन बल्लेबाजी देखने को मिली है। दोनों ने आज बेहतर बल्लेबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया है, जिसको देखकर मैं भी काफी ज्यादा खुश हूं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि इस मैच में ऋषभ पंत ने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए एक बात तो स्पष्ट कर दिया कि भारतीय टीम के लिए ये खिलाड़ी काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन करते हुए टीम को जीत दिलाने का कार्य कर सकता है। भारतीय टीम के लिए ऋषभ पंत अगर आज के दिन बेहतरीन प्रदर्शन नहीं करते तो शायद भारतीय टीम को कॉम्बिनेशन तलाश लेने में दिक्कत का सामना करना पड़ता, लेकिन भारतीय टीम के दोनों बल्लेबाज ने बेहतर प्रदर्शन कर सभी को प्रभावित किया है। तो वहीं सचिन तेंदुलकर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के लिए इस मैच के अंदर ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या ने काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन किया है। जिस प्रकार से हार्दिक पांड्या का खराब फॉर्म चल रहा था, उसके बाद माना जा रहा था कि यह खिलाड़ी टीम के लिए काफी ज्यादा मुसीबत पैदा कर सकता है, लेकिन आज के दिन अभ्यास मैच के अंदर उन्होंने बेहतर प्रदर्शन करते हुए एक बात तो स्पष्ट कर दी है कि यह खिलाड़ी भारतीय टीम के लिए बेहतर प्रदर्शन कर जीत दर्ज करने का कार्य कर सकता है।